हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study with Ashok में। और दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है अमोनियम नाइट्रेट। दोस्तों, लेबनान की राजधानी Beirut में बंदरगाह के पास एक वेयर हाउस में ज़ोरदार धमाका हुआ, जिसकी वजह से 138 से ज़्यादा लोगों की जान चली गई। 4000 से ज़्यादा लोग घायल हैं और ऐसी जानकारी सामने आ रही है कि जिस वेयर हाउस में धमाका हुआ है उसमें पिछले छः साल से जब्त किया गया अमोनियम नाइट्रेट रखा जा रहा था। धमाका इतना ज़बरदस्त था कि उसकी आवाज़ 240 किलोमीटर दूर साइप्रस तक में सुनाई दी। आखिरकार ये अमोनियम नाइट्रेट है क्या, जिसकी वजह से इतनी बड़ी तबाही मच गई? दोस्तों, क्या है अमोनियम नाइट्रेट, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, अमोनियम नाइट्रेट एक कार्बनिक यौगिक है। इसका रासायनिक सूत्र NH4NO3 है और यह साधारण ताप व दाब पर सफ़ेद रंग का क्रिस्टलीय ठोस है। कृषि में इसका उपयोग उच्च नाइट्रोजन युक्त उर्वरक के रूप में तथा विस्फोटकों में ऑक्सीकारक के रूप में होता है। ANFO नामक प्रसिद्ध विस्फोटक का यह प्रमुख घटक है। अमोनियम नाइट्रेट एक गंधहीन केमिकल पदार्थ है जिसका कई कामों में इस्तेमाल होता है। हालांकि ज़्यादातर उपयोग दो कामों में किया जाता है। पहला खेतों में फर्टिलाइज़र के तौर पर यानी खाद के रूप में, और दूसरा खदानों या निर्माण कार्य के लिए विस्फोट करने के लिए। दोस्तों, ये अत्यंत विस्फोटक केमिकल होता है और आग लगने पर इसमें धमाका होता है। इसके बाद खतरनाक गैस निकलने लगती है जिसमें नाइट्रोजन ऑक्साइड और अमोनिया गैस शामिल हैं। अमोनियम नाइट्रेट बेहद ज्वलनशील केमिकल होता है, इसलिए इसके रखरखाव के लिए दुनिया भर में कड़े नियम बनाए गए हैं। इन नियमों में ख़ास तौर से ये बातें ख्याल में रखनी होती हैं कि जहां अमोनियम नाइट्रेट रखा जा रहा है वह स्टोर पूरी तरह से फायर प्रूफ हो, वहां कोई भी नाला, पाइप या गटर ना हो, क्योंकि कई बार तापमान और अन्य केमिकल के रिएक्शन से भी धमाका हो सकता है। दोस्तों, कहाँ से आया था ये 2750 टन अमोनियम नाइट्रेट इतनी बड़ी मात्रा में? तो इसके लिए लेबनान सरकार के अनुसार Beirut पोर्ट पर एक गोदाम में लगभग 2750 टन अमोनियम नाइट्रेट का भंडारण किया गया था। इसी में विस्फोट हो गया। ये नाइट्रेट शहर में छः साल पहले एक रूसी स्वामित्व वाले मालवाहक जहाज़ पर सवार होकर शहर में पहुंचा था। इस जहाज़ का यहाँ स्टॉपेज नहीं था, मगर ये यहाँ रुक गया। लेबनानी बंदरगाह के अधिकारियों ने कहा कि उन्होंने न्यायालय के माध्यम से इसे हटाने के लिए कई बार अनुरोध किया, मगर इस पर ध्यान नहीं दिया गया।
200 किलो अमोनियम नाइट्रेट 6 किलोमीटर के दायरे में मचाता है तबाही। दोस्तों, अमोनियम नाइट्रेट इतना अधिक विस्फोटक और ख़तरनाक होता है कि 200 किलो की मात्रा 6 किलोमीटर के दायरे में भयानक तबाही मचा देती है। जितनी बड़ी मात्रा में Beirut में नाइट्रेट में विस्फोट हुआ, उससे विस्फोट का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। पहले भी हुए हैं अमोनियम नाइट्रेट से हादसे। दोस्तों, इससे पहले भी हादसे हो चुके हैं इस केमिकल से। उन्नीस सौ सैंतालीस में टेक्सास शहर में एक विस्फोट हुआ था। इसमें कम से कम पाँच सौ इक्यासी लोग मारे गए और अमोनियम नाइट्रेट ले जा रहे दो मालवाहक जहाज़ों के टकराने से 3500 लोग घायल हो गए थे। साल 2013 में वेस्ट टेक्सास में एक उर्वरक संयंत्र में आग लग गई और विस्फोट हो गया, जिसमें 15 लोग मारे गए। साल 2015 में चीन के तियानजिन में एक व्यस्त बंदरगाह पर एक उर्वरक विस्फोट में एक सौ पैंसठ लोग मारे गए। दोस्तों, विस्फोटक अधिनियम अठारह सौ चौरासी में अमोनियम नाइट्रेट का उल्लेख किया गया है और भारत में विस्फोटक अधिनियम अठारह सौ चौरासी के तहत अमोनियम नाइट्रेट नियम 2012 में अमोनियम नाइट्रेट को N H four N O three सूत्र के साथ यौगिक के रूप में परिभाषित किया गया है। भारत में इस रसायन का उपयोग औद्योगिक विस्फोटकों, एनेस्थेटिक गैस, उर्वरकों, कोल्ड पैक के उत्पादन में किया जाता है। ऐसे में इसके दुरुपयोग की संभावना भी बढ़ जाती है, जिसके कारण इसके उपयोग को लेकर नियम बनाए गए हैं। भारत में अमोनियम नाइट्रेट को लेकर कड़े कानून हैं। भारत में अमोनियम नाइट्रेट की बिक्री या उपयोग के लिए निर्माण, रूपांतरण, बैगिंग, आयात, निर्यात, परिवहन अमोनियम नाइट्रेट नियम 2012 के तहत किया जाता है। इस नियम के अनुसार इस रसायन को किसी रिहायशी इलाके में स्टोर नहीं किया जा सकता है। अमोनियम नाइट्रेट के निर्माण के लिए औद्योगिक विकास और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत एक लाइसेंस की ज़रूरत होती है। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा? यदि पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।